CEO, LBDDA और उनकी टीम ने पहलगाम से यहाँ पे जो है वो Adventure Tour Operators को बुलाया था वहाँ से प्राने जो काफी ट्रेड के जो माने हुए Operators हैं इब्राहिम रैना साहब, रिपिन पंड़ता साहब, मुश्ताक पहलगामी साहब यह सारे लोग एडवेंचर एक्टिविटी बहुत कराते हैं अपने वहाँ पे तो आज यहाँ पे इनके जरीये से एक बहुत ही अच्छा नौजवानों के लिए एक वरक्शाप रखा था यह साथ और फिर वहाँ पे जाने के लिए आपको किन किन प्रिकाशन का लेना जरूरी है ये सब चीजे इनको सिखाई गई और कल भी यहां पे इसी बारे में रेजिस्ट्रेशन हुआ पहले दिन तो ये दो दिन की एक्टिविटी बहुत ही अच्छी एक्टिविटी रही मैं LBDDA को और सारे इनकी टीम को मुबारक बात देता हूँ और मुझे यकीन है कि यहां के नौजवान जहां के जो भी टूरिजम इंडस्ट्री के साथ जुड़ने वाले हमारे यहां पे बच्चे हैं नौजवान हैं बुजर्ग हैं वो सबी जो है वो इस का अच्छा फाइदा उठाएंगे और उनको अच्छा यहां से जो है वो एक अपर्चुनिटी एक शुरुवात है इस शुरुवात को अपने मंतक की अंजाम तक लेंगे और यहाँ टूरिजम, एडवेंचर टूरिजम एक्टिविटी और बाकी जो एक्टिविटीज है चाहे कैम्पिंग है चाहे होमस्टेज है उस सब को प्रमोट करेंगे ताकि कुपवारा जिले में जो नौजवान है या बाकी बेरोज़गार लोग है उनके लिए रोज़गा करेंगे और और भी लोगों को जो है वो कैम्पिंग के लिए एंकरेज करेंगे जो लोकल यहां का नौजवान है लोकल यहां के एडवेंचर टोर अपरेटर्स है तो हाई एक कंटिनिवस एफट है लेकिन इसमें सबसे ज्यादा रोल जो है वो अवाम का रहता है क्योंकि उ एक हाम ब्लाद केंद्या मोट्या याद कर दो अगर अपनाश्या इन और दोसा जो यहां थे रहर मत थे कर दोब्र में चाहिए ज़िए आप लोगशी शोटें लगवाश्या है यहजिए अधर आप लोग पोड़ा से हेंदों से शोलके लोगों प्र इन पेले दिफिकल्टीज आपको आपको सारी चीज़े संभयो पहले भूपिद इंको मिटेंस भी बोलते हैं इसे बारों किसी को पता है रापलिंग क्या होता है जुरैम बर्फ इन चीज़ों से किसी भी प्रतार का कोई भी आपको नुपसान ना हो इस फ्लाय है जो उपसे रेंज की रियर को बचाता है तो वो इसका फ्लाय लगे रहे हैं वो यह साथ किश्मीर में काम करने वाले हमारे जो यहां पर मेहमान आए नहीं ताहल गाम में जो अपरेट कर रहे हैं इंको 20-20 साल हुए ही काम करते हैं और आज यह किसी को अपना रोजगार बना के और किसी चीज पर डिपेंदेंट नहीं है इसमें आप तो फिर्फ डिपेंडंड नहीं रहना है आप जुक्ती मेहनत करोगे उतना रोजगार बनें और तोरिस्ट कर ना है ताकि वो अगली बार आया वाए तो आप ये मत समयो कि कैसे आप मुझारा करते हैं